अबी मैं बीरोखाल ब्लॉक के गामसबा घोडियाना के डाउमला गाउं के नीचे जो खाटली गार्ड बहर रही है वहाँ पे हूँ वरसाथ के दिने आजकेल आप देख रहे हैं बारीज हो रही है मैंने चाता भी लिया हुआ है और खास तोर पे यहाँ पे आने का मकसद यह है कि यहां के एक जागरूस नागरिक है अनिल कुमार उन्होंने कई बार मुझे फोन किया कि आप यहां पे आईए हमारी बात कोई सुन नहीं रहा है और यहां पे बहुत बड़ा ब्रस्टाचार किया जा रहा है मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यह जो आप गार्ड दे कोई सुरक्षा नहीं की गई है और आगे आपको मैं दिखाऊंगा कि आगे वहाँ पे वायर केट वाली दिवार लगा दी गई है जो की बड़ी लापरवाई से लगाई गई है जिसमें पत्थर बेहत लापरवाई से भरे हुए हैं नीचे पानी बहरा है हाट्ली गाड का और जैसे ही यहाँ पे ज्यादा पानी जिसन आएगा जिसन तेज बारिस होगी वो दिवारे निशित रूप के नीचे गिरने वाली है और सबसे बड़ी समस्या जो ग्रामीनों को है वो यह है कि यह पानी उनकी सिंचित ठेटों में जाता है और अगर यह नहर उनकी छतिगरत हो गई तो उन्हें रोजी रोटी का भी संकट पैदा हो जाएगा जाय विख को पानी है कि अपता है तो गएगे गना गरामीन जाएगे पानी है जार्वार खवागे का बाएग पैदाफ़ी पैदाल से जाएगे है अनले है, खो गो जाएगे जाएगे है सक्नाल का रहाया है कि कांगु मल्ला की सबसे में पूल है सिंजिक शेतु के देश्टू और इसमें वाहर केड़े की तिवाल लग रही है जाते में एड है उसको ठोड़ा गया है और अडलगर नदी इतनी भैंकर आते है कि यह किवाले उसके सामें नहीं ठिक पाएगी इसमें बुडवस्ता है अभी तक दो ला प्रभाही हो रही है और शिचाएं विभाग ने जाहीं जानाओ में दिए और समश्याय नहीं सुनी घी है इसमें टो आघे यह अनबा हो रहा है कि वाहर रखिड़े की दिवाल रही सारी नहर में ठाब जाएगी और और इसमें पर नहर हो भाद हो जाए और गाउनों यहां से में पर्चु बढ़ी शारु से ही अबोर्ट सब्सक्राइब अब कुछ तर्जगी और शिचाय दिवाय गवारा लगे नीची तो ये जोची कोई बुण बात नीचे अरी करीरी जोच फनुदर नदिये तई दवाय करिया सकते और जोची युएक बाद इन नहरे बंद वे सकते तो गाहनों पर समझ अब कोई सुनुद इस जोच ये ये इस स्यूशी सबी अगर बात करया दो अर्ट रोच नोच वाट अब मन आठ्यारि कर दो ना परने काम हुए अर् काम लेक्टत हुए शे पर जोची तर्या परहिसा नीचिए और चुछी तब गवाल प्रेशन होगा है अब जैसाब को बताया था यह दिवार के बारे में तो जैसाब ने भी यहां पी बात सुने उसके बद और आगे निकल गए जाए गड़बड क्या है इस दिवार अपी देखिए दिवाल का क्या है अगर एक भी बारिस थोड़ी सी बारिस नदी आने में यह दिवाल अपने दर्वों गिर दाएगी दिवार पूरी ऐसी है सारी दिवार ऐसी है कि चाई विभाग का जो मूल मकसद है वह यह है कि जो नहरे हैं उनको खेतों तक पहुंचाया जाए वह सही हो तूटी नहों जिससे की पानी प्रॉपरली पहुंचे ल है लेकिन मुझे लगता है कि इस गूल में अगर दो-चार लाख रुपए भी खर्च कर दिये जाते तो यह ठीक हो सकती थी लेकिन यह भी बड़ा दुरुभाग्या है कि इसमें एक रुपया भी खर्च नहीं किया गया आप देख सकते हैं कि यह नहर जो है इसका जो नीच में आपको ज्यादा क्या बता हूं आप फूरी देख सकते हैं कि नहर का जो बेस है वो पूरी तरीके से बह चुका है जगा जगा यह नहर फटने लगी है तो यह समझा जा सकता है कि यह काम क्यूं किया जा रहा है यह केवल पैसे को ठिकाने लगाना है यह इनका मकसद नही खेतों तक पानी पहुंचाया जाए और जिससे की लोग खेती बाड़ी कर सके यह आप इस गूल की स्थिती देख सकते हैं इसका जो बेस है वो पूरी तरीके से बहच चुका है लेकिन इसमें जो रिपेर है उसके लिए सीचाई विवाग के पास कोई पैसा नहीं है और आप कि गाओं की जो महिलाएं है वो भी अब नीचे आ गई है क्योंकि इन खेतों में जो काम करती है और बच्चों के लिए जो अनाज पैदा होता है उसमें महिलाओं की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण होती है वो भी बड़ी निरास है कि इतना पैसा लगने के बाद इनके गा